नमस्कार दोस्तो आचार खाने के शुकीन देसियों के लिए आज हमने बनाया है मेडिटरेनियन पिकल और इस पिकल को खा कर आपके दांत भी खटे नहीं होंगे सो रेसिपी की शुरुआत करते हुए हमने सबसे पहले अपनी वेजीस को धो लेना है उसके बाद उन्हें पील कर लेना है और दोस्तो देसियों की जिंदगी में अचार का बहुती बड़ा महत्व माना जाता है इनकी तो थाली से लेकर मुहावरे तक भी अचार के विना कंप्लीट नहीं होते बिकॉस जब एक देसी को कहना होता है माइंड यूर उन बिजनस वो कहता है ना तुकी चार पुना है इना नुझे पर इंड लड़ जाए ये ता चार लाके ठीक कर लेन देने सो ऐसे माँ दे कंपाउंड ना लिया चापा बनाईया पिकल्ड वेजिटेबल्स ती रेसिपी जे दे अंदर की आपा गाजर शलगम ते नाली बीट रूट नुझे शामिल किता है जे तुसी चाहोता है दे अंदर गोबी भी पासाग देओं विच मीन्स फुल गोबी दोस्तो सरदियाच देसी साग नुझे चिंबडे रेंदे है ते गर्मियाच चार नुझे पर ए सचार नुझे अपना सरदियाच ची पाया है तो साथ में आप अचार रखके उसका स्वाद इनायंस कर सकते हैं और जैसे ही आप अचार के मर्तबान को हाथ लगाएंगे बीवी को अपने आप पता चल जाएगा कि सब्जी अजी स्वाद नहीं वणी दोस्तो अचार को तो खुशकबरी का कोड़ वर्ड भी माना जाता है क्योंकि बीवी अगर बोले सुनो जी अचार खाने का मन कर रहा है तो आप समझ लीजे उस सर्द रात की भूल आपके घर में कमल का फूल या फिर कमल ककड़ी खिलाएगी सभी वेजीस को बेटन शेप में काट लेने के बाद अब हम पिकल मिक्स बनाना त्यार करेंगे और इस पिकल मिक्स की मेजरमेंट्स बहुत ही सिंपल है जितना पानी उतना ही आपने सिरका लेना है और आज हमने यहाँ पर नैचरल विनेगर का इस्तमाल किया है और हमारे पिकल मिक्स को फ्लेवर करेंगे शुगर, सॉल्ट और हींग से सो दोस्तों जैसा कि हमने देखा हमने पिकल मिक्स के सबी इंग्रीडिंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब अच्छे से उबाल आ जाए तो इसके अंदर हमने वेजिटेबल्स को एड़ कर देना है वेजिटेबल्स एड़ कर देने के बाद इसे चलाते रहेंगे और वेट करेंगे बॉयल आने का Now getting back to the story जिते मेक्सीको दे बच्या दे टैचियां चो ड्रग्स पड़े जान देने ओथे देसियां दे बच्या दे टैचियां चो अचार दे मर्तबान क्योंकि मर्तबान च माने अचार नी प्यार पाके पेजिया है क्योंकि माँ अपने बच्चे नू चंगी दरा जान दी है कि उन्हाने किसे संजीव कपूरों नी जम्या क्योंकि जेडे पतंदर नू पाणी उबालना नी होंदाओ सब्जी कि थो बना लू दोस्तो देसियां देतक अपने चो लेके सहां तक चो अचार दी मुश्क मारती है अचार नू ठंडा करन तो बाद आपाई नू मर्तबान च पालेना है जो की कदे बौरन वीटा दा जार सी और से जार दोस्तो आप रौप यू नजाए टोड़ी पुखी प्यार दी पुखी जार दी पुखी तोस्तो जार डोगे अंचार दीन आप खे लिए टोस्तो जार दीन करते हैं